नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और रोज नई वीडियो पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें धन्य वाज़े नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब का हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है हेल्थ एंड ब्यूटी डिप्स दोस्तों आज मैं आपके लिए यह वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें आपको मैं बताऊँगी कि नाभी में तेल डानने के क्या फाइदे होते हैं नाभी में तेल डानने के ऐसे फाइदे मैं आपको बताऊँगी जिनको शायद अभी तक आप नहीं जानते तो दोस्तों शुरू करते हैं नाभी में तेल लगाने का पहला फाइदा है مोस्चुराइज तेल प्रागति के रूप से मोस्चुराइजिंग तोचा के लिए बहुत अच्छे होते हैं यहाँ उन शेत्रों पर बहुत अच्छे से काम करते हैं जो आहाम दोर पर बुला दिये जाते हैं जिसे नाबी और पेट नाबी पर नेल लगाना विशेश रूप कि विशेश रूप से सदियों में उप्रयोगी है जब हवा सुप्र ड्राइ होती है नाबी पर तेल करने से पेट का दर्द कम हो सकता है यह अपयरज दर्द फूद प्रोईजिन जेजी इस तदियों से सामना करेगा यह मतली और सूजन के लिए एक प्रागतिक उपाय के रुपने भी काम करता है क्योंकि नाभी गंदी भी हो सकती है इसलिए यह बैक्टीरिया और कवक के लिए सही गर है कोई भी संक्रामन आसानी से विक्सित हो सकता ह अगर आप नम्दे समे तक इसे नम बनाए रख सकते हैं तो नाभी पर तेल लगाने से आप सभी संक्रामन से दूरभो सकते हैं नाबी पर तेल लगाने से प्रियर्ट के दर्द में राहत मिलती है क्या प्रियर्ड में आप दर्द की वज़े से बिमार हैं तो प्रागतिक राहत के लिए तो अपनी नाबी पर बत्ला किया हुआ तेल लगाएं यह सबसे अच्छा विकल्प, पेपर मिंट, क्लोरी जेल्ड, अदर्द जैसे आउशक तेल हैं इनको आप अपनी नाबी पर डाल कर मालिश करें जिससे आपके एटन दूर हो जाएगी नाबी पर तेल लगाने से प्रजनल शम्ता में भी काफिसदार होता है चाहे आप पुरुश हो या मैना, नाबी पर तेल लगाने से आपकी प्रजनल शम्ता जरूर बढ़ेगी इसलिए नारेल के तेल की या जेतुन के तेल की कुछ बुंदे डालकर नाभी पर जदूर मालिश करें नाभी पर तेल डालकर मालिश करने से शरीर में उज्जा का भी स्प्रोड बढ़ता है तो दोस्तों ये थे नाभी पर तेल लगाने के फाइदे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना न भूले धन्यवाद